दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Crude Oil की। ये अभी मैंने Crude Oil का पाँच मिनट का चार्ट ओपन किया हुआ है और अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि कल का टाइम फ्रेम है पाँच मिनट का। <coughs> इसमें कल हमने देखा कि एक छोटी सी एक गैप अप ओपनिंग के साथ ये Crude Oil खुला था और वहाँ से इसमें एक ऊपर की तरफ मार्केट ने अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश करी थी। जिस टाइम मैंने लगभग यहीं पर मैंने एक एक वीडियो बना के अपलोड करा था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर ये 2987 के ऊपर आता है तो आप इसमें बाइंग कर लीजिए और इसका जो ट्रेंड <clears throat> ट्रेंड है वो ऊपर की तरफ आपको मिल सकता है, जिसके जिसे लेकर आप, आप कॉल में एंटर करके आप प्रॉफिट कर सकते हैं। पर यहाँ पर इसने एक हाई मारा था 2978 का, इस एरिए का जो हाई था ये वाला, और उसके बाद मार्केट ने नीचे आना शुरू कर दिया। नीचे काफ़ी नीचे तक आया ये 2930 के आसपास तक शायद कुछ इसका एक ये लो लेवल रहा था। फिर मार्केट ने यहाँ से एक और बाउंस दिखाया और इसने नया हाई बनाया जो लगा था 2983 का। आ, फिर से ये इसने ये वाला लेवल तो ज़रूर ब्रेक करा, पर 2987 ना तो इसने टच करा ना उसे ब्रेक करा, और मार्केट में फिर से यहाँ से एक डाउन साइड शुरू हो गई, जिस डाउन साइड ने अपने आप को कंटिन्यू रखा और इवनिंग तक वो डाउन साइड कंटिन्यू रही। पर एंड होते होते इसमें थोड़ी सी रिकवरी आई और मार्केट जो था वो 2906 पे आकर क्लोज हो गया। तो कुछ इस तरीके का हमने ट्रेंड देखा कल Crude Oil में। जो इसमें सेलिंग थी वो कंटिन्यू थी, पूरे दिन कंटिन्यू रही है, और इसने जो हमारा एक एक ब्रेकआउट लेवल था वो भी ब्रेक नहीं करा था। तो बाइंग की कॉल में हम एंटर नहीं कर रहे थे और सेलिंग जो थी वो कंटिन्यू रही थी। ये मैंने आपको बताया पंद्रह पाँच मिनट के चार्ट पे। आइए पंद्रह मिनट के चार्ट पे हम चलते हैं। यहाँ भी कुछ इसी तरीके का आपको देखने को मिलेगा। मार्केट ओपन हुआ और वापस इसने ये वाला हाई ब्रेक करा और वहाँ से एक सेलिंग जो है वो कंटिन्यू थी और मार्केट 2906 पे आकर क्लोज हो गया। देखिए अब मैं आपको Crude Oil में कुछ चीज़ें मैं बताना चाह रहा हूँ जिसका आपको ध्यान में रखना चाहिए। पहली चीज़ कि Crude Oil में अब अगर 2987 अगर अब आता है तो आप उसमें आप उसे एज ए स्टॉप लॉस सिर्फ ट्रीट करेंगे। स्टॉप लॉस कब ट्रीट करेंगे? जब आपने कोई कॉल सेलिंग की ली हुई होगी तो ही आप उसे स्टॉप लॉस ट्रीट करेंगे, वरना तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि उसमें आ रहा या नहीं आ रहा। कहने का मतलब सिर्फ ये है कि इसका आज अब के मार्केट के हिसाब से आप इसमें बाइंग में ना एंटर करें किसी भी कॉल को। Crude Oil की कोई भी कॉल आप बाइंग में ना लें, आप सेलिंग में कॉल लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। उसका रीज़न एक ये है के ऊपर के लेवल में हमें Crude Oil में एक सेलिंग प्रेशर नज़र आया जो इसे नीचे की तरफ एक डाउन साइड में ले जा रहा है, ठीक है। अब और ये जो ये सेलिंग इसमें कंटिन्यू रहेगी। देखिए मैंने आपको बार बार अपने वीडियोस में एक लेवल का मैंने जिक्र करा है कि 3200 जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक इसमें हमें एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल सकता है। और जिस दिन ये इसे ब्रेक कर देगा तब ये चार हज़ार रुपये की तरफ भी शायद अपनी एक एक दौड़ जो लगानी शुरू कर देगा। फोर थाउजेंड का लेवल भी शायद ये टच कर देगा, ये थर्टी टू हंड्रेड का लेवल ब्रेक करता है तो। तो और जब तक ये इस लेवल को ब्रेक नहीं करता तब तक इसमें एक सेलिंग प्रेशर हम बनता हुआ देख सकते हैं जो कंटिन्यू रहेगा। अभी देखिए मैं आपको सबसे पहले वीकली चार्ट्स पे इसकी कैंडल दिखाता हूँ, आपको शायद थोड़ी सी और चीज़ें क्लियर होंगी। वीकली चार्ट्स पे यहाँ पर हम आए, देखिए जो मैंने आपको एक रेजिस्टेंस लेवल बता रखा है वो है थर्टी टू हंड्रेड का, बिल्कुल ये लेवल। यहाँ से इसमें एक ये सेलिंग देखी गई है, अपने ये हाई से करीब करीब ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट का इसने एक लो बनाया था, जो Crude Oil के लिए काफ़ी एक बड़ा अमाउंट है। अब अगर ये नेक्स्ट वीक जो स्टार्ट होता है उसमें अगर इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है, और हाई भी छोड़िए मैं आपको बताता हूँ, हाई तो मुझे खैर एग्जैक्ट ध्यान नहीं है क्या था, पर थ्री वन फोर फाइव का लेवल अगर ये ब्रेक करता है तो आप बाइंग की कॉल में एंटर कर जाएंगे। तब हम स्टॉप लॉस को लेकर बात करेंगे कि तब क्या स्टॉप लॉस है। पर इस टाइम अगर ये थ्री वन फोर फाइव ब्रेक करता है तो आप बाइंग की कॉल में आप एंटर कर जाएंगे। मतलब ये ये लेवल पूरे हफ्ते के लिए, पूरे हफ्ते में कभी भी ये लेवल अगर आपको ऊपर की तरफ ब्रेक होता हुआ नज़र आता है तो आप इसमें एंटर कर जाएंगे। और जो इसे फिर ये अगर ये ब्रेक कर देगा तो बहुत ही अच्छे लेवल, बहुत ही एक ज़बरदस्त जंप आपको ऊपर की साइड में मिल सकता है। और या फिर दूसरी चीज़ ये होगी कि इसमें फिर ये सेलिंग जो है वो कंटिन्यू रहेगी और अगले हफ्ते हमें पच्चीस सौ से सत्ताईस सौ के बीच में का कुछ लेवल बहुत ईजीली मिल जाना चाहिए। तो ये कुछ व्यू है मेरा Crude Oil को लेके कि आप जितनी भी बाइंग की कॉल्स हैं वो आप इग्नोर करें, कॉल्स आप जो लें वो सिर्फ सेलिंग की लें, ट्रेंड इसका डाउन साइड का है। आप सेलिंग की कॉल लेकर आप स्टॉप लॉस ज़रूर बना के रखें। देखिए अभी करंट प्राइस का स्टॉप लॉस आपका रहेगा टू नाइन एट सेवन का। जब तक ये ट्रिगर नहीं होता तब तक आप कौन से लेवल पे सेलिंग की कॉल लेनी है वो एक चीज़ मैटर कर सकती है कि कहाँ पर हम सेलिंग करना चाह रहे हैं। पर स्टॉप लॉस लेवल आपका फ़िलहाल ये है, इसके नीचे जब तक मार्केट रहता है मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर जो है वो कंटिन्यू रहेगा। ये लेवल अगर आप, आपका ब्रेक हो जाता है, ट्रिगर हो जाता है आपका स्टॉप लॉस, तो आप एक नेक्स्ट ब्रेकआउट का आप वेट करेंगे, जो या तो ये यहाँ ब्रेक करने के बाद सीधा three one four five touch करेगा या फिर वापस ये नीचे आएगा, तो फिर कौन सा एक ब्रेकआउट लेवल होगा हम उसमें एंटर करेंगे। तो कुछ इस तरीके की हम स्ट्रेटजी को लेके हम Crude Oil में आगे हम ट्रेड कर सकते हैं। अभी देखिए, मैं एक घंटे का चार्ट ओपन करता हूँ। देखिए, जो बाइंग का लेवल, ये आपका स्टॉप लॉस लेवल है, ठीक है, यहाँ पर टू नाइन एट सेवन का जो मैं बता रहा हूँ, और बाइंग का लेवल आपका ये लेवल है थ्री वन फोर फाइव का। इसके ऊपर ही आप बाइंग करेंगे, इससे पहले आप कहीं पर भी बाइंग मत कीजिए। ये लेवल ब्रेक होता है, मार्केट यहाँ हो सकता है कंसोलिडेट होकर वापस नीचे गिर जाए, क्योंकि बहुत ही क्रूशियल लेवल है ये। ये अगर ब्रेक होता है तो मार्केट एक ज़बरदस्त एक, एक शार्प मूव दिखा देगा ऊपर की साइड में, और अगर ये ब्रेक नहीं होता ऊपर में तो इसमें सेलिंग प्रेशर जो है वो बार बार बनता रहेगा। किस लेवल पे बनेगा वो कहना भी थोड़ा सा मुश्किल है, पर आप जितनी कॉल लें वो सेलिंग की कॉल लें, आप बाइंग की कॉल ना लें, ठीक है। यही मेरा एक कहना था, क्योंकि नीचे में इसने एक तो ये लेवल भी ब्रेक करे हैं, इसके नीचे सस्टेन भले ही ज़्यादा नहीं करा, मार्केट में एक ऊपर की तरफ तरफ एक पुल बैक ज़रूर दिखाया था, अब ये यहाँ पर है, तो इंडिकेशन यही है कि मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर है। ये एक ज़बरदस्त मूव आया, ये एक छोटा सा मूव आया, तो ये कुछ चीज़ें ये इंडिकेट कर रही हैं कि लोअर लेवल पे बाइंग तो ज़रूर आई है, पर उसमें बायर्स में इतनी स्ट्रेंथ भी नहीं है कि वो उसे ऊपर के लेवल पे होल्ड करा पाएँ। तो ये एक घंटे के चार्ट में मैंने आपको बताया था, चार घंटे के चार्ट पे भी देखिए, आप यहाँ पर देखेंगे कि एक इस तरीके का अगर ये कोई बॉक्स फॉर्म कर लेता है और उसमें ये नीचे की तरफ अगर ये चलता रहता है, ये नीचे की तरफ मान लीजिए आता रहता है, तो ये इसका नेक्स्ट जो है वो सपोर्ट लेवल होगा। तो अभी हम देख रहे हैं कि इसमें सेलिंग प्रेशर ज़रूर बन रहा है, अब वो कितना कंटिन्यू रहता है कितना नहीं, ये हमें मंडे को पता चलेगा। पर फिलहाल मैं आपको आपसे फिर से एक ही चीज़ कहूँगा, three thousand one hundred forty five का लेवल जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक आप इसमें बाइंग ना करें। तो ये था मेरा Crude Oil पे आज का वीडियो। बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।